हेलो दोस्तों, welcome back to my new update. आज के अपडेट में आप लोगों को बताने वाला हूँ railway ग्रुप डी परीक्षा 2022 से लेकर कुछ अपडेट या कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ दोस्तों। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि बहुत ज़्यादा, बहुत सारे ऐसे ग्रुप डी के कैंडिडेट हैं जो ग्रुप डी की नौकरी छोड़ देंगे दोस्तों। लोग ग्रुप डी की नौकरी नहीं करने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को बता देता हूँ कि रेलवे एक साथ में दो तीन परीक्षाएँ लेती है दोस्तों। तो इसी सिलसिले में पूरी जानकारी दूंगा। उससे पहले आपको बता दूं कि अभी आ, क्या बोलते हैं, बहुत ज़्यादा बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके कम नंबर हैं, वो डर रहे हैं, वो डरे मत दोस्तों। इन्हीं कारणों की वजह से जो कट ऑफ है वो बहुत कम जाएगी दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट डेट हैं जो ग्रुप डी की नौकरी नहीं करेंगे। क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों कि स्टेशन मास्टर या एनटीपीसी का भी वैकेंसी सेम टाइम पे अभी प्रक्रिया चल रही है दोस्तों, तो ग्रुप डी का भी प्रक्रिया सेम टाइम पे चल रही है। तो कई ऐसे कैंडिडेट हैं, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं, शायद मुझे लगता है जितने भी कैंडिडेट एनटीपीसी के एग्ज़ाम दिए हैं वो सब ग्रुप डी का एग्ज़ाम भी दे रहे हैं दोस्तों। तो आप लोगों को बता दूं, अगर ग्रुप डी में जॉब उसको लग गया और साथ ही साथ एनटीपीसी में भी जॉब लग गया, यानी कि दोनों को मेरिट लिस्ट में उसका नाम है, तो कोई भी कैंडिडेट एनटीपीसी चयन करेगा, ग्रुप डी नहीं करेगा, क्योंकि एनटीपीसी डायरेक्ट बड़े लेवल है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ दोस्तों, तो ग्रुप डी की नौकरी बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत सारे कैंडिडेट छोड़ देंगे और बहुत सारे एनटीपीसी का पकड़ लेंगे। तो इन सभी खाली पदों के लिए जो कट ऑफ है, इन्हीं कारणों से कट ऑफ कम रहेगी दोस्तों। ये बात रेलवे को भी अच्छी तरीके से पता है दोस्तों, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि कट ऑफ जो आने वाली है वो कम आने वाली है, यानी कि कट ऑफ जो है वो हमेशा की तरह कम ही जाएगी। और कट ऑफ कम जाएगी तो आप लोग ज़्यादा कैंडिडेट physical एग्ज़ाम देंगे। Physical एग्ज़ाम देंगे तो एक बार अगर आपका physical एग्ज़ाम हो गया तो जो मेरिट लिस्ट फर्स्ट लिस्ट बनेगा तो बनेगा, और जितने कैंडिडेट ग्रुप डी की नौकरी नहीं करेंगे छोड़ के या दूसरे विभाग में उसका जॉब लग जाता है तो छोड़ के दूसरे विभाग का नौकरी करेंगे, तो उन सभी की जगह में फिर से सेकेंड लिस्ट, थर्ड लिस्ट ऐसे करके उसमें भी निकलता है। जैसे कि हुबली जोन में भी दो तीन लिस्ट निकला है, आप लोगों को पहले से पता है। तो इन्हीं सब कारणों से मैं बता रहा हूँ दोस्तों, अगर आपका एनटीपीसी में हो जाता है तो आप लोग एनटीपीसी चयन करोगे, ग्रुप डी तो चयन करोगे नहीं ना। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि अगर जो कट ऑफ है वो बहुत कम जाने वाली है, तो यही अपडेट आप लोगों को देना था दोस्तों, क्योंकि आप लोग डरिए नहीं। अगर आपका नंबर कम आ रहा है तो आप physical की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि कम नंबर आ रहा है प्लस नॉर्मलाइजेशन भी होगा, तो नॉर्मलाइजेशन में स्वाभाविक से दस नंबर के आसपास तो बढ़ ही जाएगा। और दस नंबर के आसपास अगर आपका बढ़ रहा है तो स्वाभाविक से दोस्तों आप physical के लिए क्वालिफाई, तो physical आप अगर दिए तो आपका चयन पक्का है दोस्तों। ये बात आप सुन के रहिए या जान के रहिए दोस्तों। तो यही अपडेट आप लोगों तक पहुंचाना था दोस्तों। तो फिर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और जुड़िए यार मेरे परिवार से यार। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।